किसान भाइयों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। चने के वायदे पर रोक लगने के कारण चने के भाव में एक सप्ताह से तेज़ी नहीं आ रही थी। सेबी के द्वारा जो चने के वायदे पर जो रोक लगा दी थी उसकी वजह से आपको चने के भाव में काफ़ी गिरावट देखने को मिली थी, लेकिन अब कुछ समय से वापस चने के भाव में उछाल देखने को मिला है। अभी चने का भाव पाँच हज़ार रुपये के ऊपर चल रहा है, यानी बावन सौ रुपये से तेरे तिरपन सौ रुपये अभी मार्केट में चने का भाव बिक रहा है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे आगे चलकर चने का भाव क्या रहेगा, चने के भाव में आगे कितनी तेज़ी बनी हुई नज़र आएगी, तो इन सभी के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो दोस्तों आप हमारा वीडियो शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखें ताकि पूरी जानकारी आपको इसी वीडियो में समझ में आए। दोस्तों जैसे कि हम बात करें चने के भाव में आपको लगातार तेज़ी देखने को मिल रही है। सेबी ने जो वायदे पर रोक लगा दी थी जिसकी वजह से थोड़ा चने के भाव में गिरावट देखने को मिला था, लेकिन अभी वापस चने की डिमांड बढ़ने के कारण चने के भाव में वापस तेज़ी देखने को मिल रही है। अभी कुछ समय पहले चने का भाव पाँच हज़ार के नीचे था, लेकिन अब कुछ कारणों और डिमांड की वजह से चने का भाव पाँच हज़ार रुपये के ऊपर चला गया है। इसमें व्यापारियों का मानना है कि अभी और चने के भाव में तेज़ी देखने को मिलेगी और चने का भाव छः हज़ार रुपये के आसपास जाने की पूरी पूरी संभावनाएं नज़र आ रही हैं। अगर दोस्तों आपके पास चने का स्टॉक किया हुआ है तो आप चने को अधिक से अधिक भाव में बेचें। दोस्तों आप अपने चने को बेचने का निर्णय स्वयं के विवेक से जरूर लेवे, हमारे वीडियो के ऊपर निर्भर ना रहे, इसकी जिम्मेदारी हमारा चैनल नहीं लेता है। और दोस्तों इसके अलावा अगर हम चने में तेज़ी आने के कारणों की बात करें तो सबसे बढ़िया कारण है बाहरी डिमांड ज़्यादा होना। जैसे कि दोस्तों चने का इस साल उत्पादन बहुत ही कम हुआ है, जिससे कि अन्य देशों में भी उत्पादन बहुत ही कम हुआ है, जो कि अब उस उन देशों को सबसे अधिक मात्रा में चने की डिमांड हो रही है और वो भारत से चने की डिमांड कर रही हैं। उन्हीं कारणों की वजह से चने की डिमांड बढ़ने के कारण चने का भाव और बढ़ता जा रहा है। तो दोस्तों अन्य देशों में अगर चना जाएगा तो उसमें और भी मतलब चने का भाव बढ़ेगा। दूसरा कारण आता है त्योहारी सीजन में चने की मांग ज़्यादा होना। जैसा कि दोस्तों त्योहारी सीजन में सबसे ज़्यादा दालों की मांग होती है और चने एक तिलहन फसल है, इससे दाल बनती है और दालों की मांग ज़्यादा होने के कारण भी चने के भाव में ज़्यादा तेज़ी देखने को मिल रही है। अभी आप मार्केट में देखोगे तो दालों के दाम बहुत ही अधिक हुए हैं। अगर दालों के दाम अधिक हो रहे हैं तो इसका सीधा प्रभाव चने की फसल पर पड़ता है। दालों के दाम ज़्यादा होने की वजह से चने के दाम भी ज़्यादा हो रहे हैं। दोस्तों अभी कुछ किसान भाई लोगों के पास अच्छा क्वालिटी का चना नहीं बचा हुआ है और किस जो व्यापारी बंधु हैं उनको अच्छे क्वालिटी का माल चाहिए। अच्छे क्वालिटी के माल की वजह से भी आपको लगातार तेज़ी देखने को मिल रही है। और अभी जो नई फसल आएगी वो कुछ समय के लिए लेट आएगी, तो इन सभी कारणों की वजह से चने के भाव में तेज़ी देखने को मिलने वाली। तो दोस्तों वीडियो में बताई हुई जानकारी कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय जवान जय किसान।